मैं मैं सिंप्य गररी आपको स्वागत करती हूँ आज हम बनाने जा रहे हैं रस बली यह उडिसा के फिमस मंदिर जगनाथ जी को छपन भोगों में से एक चड़ाया जाने वाला भोग है और इसे बनाना हम सुरू करते हैं इसके लिए हम एक लिटर दूद को पहले गरम कर ले पनीर लेंगे इसे हम कदुकस कर लेते हैं पनीर लेते से में ध्यान रखे कि पनीर एकदम सॉफ्ट होना चाहिए और इसे आप चाहे तो हतों से भी मैस कर सकते हैं हमने कदुकस कर लिया है पनीर को अब हम इसमें आड करेंगे दो चमच मैदा आप चाहे तवाटा भी ले सक इन सब को कि मिक्स कर लेते हैं मिस्क करने के बाद तु Future से दubा दबा करा कर लेंगे और एक सफ्ट सा डो त्यार कर लेंगे तो कम ग्ला म। सबतने के बाद यह संवीत है उनकी कहसे है तो अब छोटी बैक्की बनाएंगे की पेड़े के आकार का में बना ले लेlando है कि पहले हम लोई बाराबर काट लेते हैं और अब टिक्की तैयर कर लेते हैं एकदम हलकी आतों से प्रेस करके चिकना सा टिक्की तैयर कर लेना है और अब हम ऑईल गरम करेंगे स्वारी अब हम गरम किवे दूद में केसा डाल देते हैं थोड़ा सा कम से कम आट दस धागे केसा डालने के बाद इसका फ्लेवर और कलर दोनों ही बहुत अच्छा हो जाता है और अब हम इसमें आड़ करेंगे तीन चम्मच मिल्क पाउडर और इसे बढ़ाबर चलाते रहेंगे और हम सुगर आट करेंगे इसमें तीन चम्मच सुगर को आप अपने मिठास के हिसाब से कम या ज्यादा कर सकते हैं और इसे बढ़ाबर चलाते रहें इसे गाढ़ा नहीं करना है बस इसे पांच मिर तक उबालाने तक चलाते रहें उसके बाद दुद को ठंडा करने के लिए गैस बंद कर दीजे और लाश्ट में इसमें इलाची पाउडर आल दीजे अब हम ऑल गरम कर लेते हैं यहापे हम एक दम धीमियाज पे रखा है दीमियाज पे रखने से यह जो टिक्की हमने बनाई है यह अच्छी तरह से पक जाएगा अंदर तक थोड़ा सा नीचे जब ब्राउन हो जाए तब इसे पलट देते हैं और कंसकम इसे दो तीन बार लगातार पलटते रहते हैं जब यह गोल् हमने उंगलियों से इसमें होल कर दिया है इससे होता है कि यह बीछ से भी जो आया निकलता है वह थोड़ा जल्दी से सिल्से पका देता है अंडर तक है ईसे दो इसे निकाले देते हैं अब गोलेन ब्लाउन होँएचुका है अब देख सकते हैं तो आब हम आदोग ब्लीति यह अप्र जो दूद तैयार हुआ है के सरवाल में कम से कम आदा गंटा ताकि धूद अच्छ नहीं इसमें और इसका टेस्ट जो है बहुत अच्छा लगेगा जब ये दूद इसमें पूरी तरह से मिल जाएगा तो हमने गाने सिंग कर लिया है आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब किजिए लाइक किजिए और शेयर किजिए धन्यमाद